Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study away of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा और यहाँ पे लेके आए क्लास ट्वेल्थ हिंदी का। जी हाँ, ये पेपर है, इसमें मैं कुछ टॉपिक का सोल्यूशन लेके आया हूँ और जो शाम को आने वाला वीडियो है ना, उसमें मैं और जो अन्य बच्चे टॉपिक है उसका मैं सोल्यूशन करवा दूंगा। तो आप लोग बिल्कुल परेशान मत होइएगा, सारा का सारा आपको मिल ही जाएगा सोल्यूशन। मैं आपको एक एक करके दे दूंगा पेपर का। और मैं भी हो सकेगा जो सिक्स पी एम वाली आज क्लास रहेगी उसमें फुल फुल पेपर सोल्यूशन होगा। और जब मैं पेपर बना रहा हूँ ना, आपके लिए बना रहा हूँ भाई साहब, इससे बाहर एक भी क्वेश्चन आने वाला बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए आप सारे प्रश्नों को पढ़ के जाइएगा। और 16 फरवरी को छाप कर आएगा। 16 फरवरी को क्या आएंगे, छाप कर आएंगे। जो आपका पूर्णांक रहने वाला है वो कुल और कुल 100 नंबर का क्या रहेगा, पूर्णांक रहेगा। टाइम आपको तीन घंटे पंद्रह मिनट का दिया जाएगा। जी हाँ, आपका केवल प्रश्न पत्र है, ठीक है ना। ये 2023 के लिए भाई साहब छापने वाला क्वेश्चन है, आप लोग छाप लीजिएगा। और छापना कहाँ पे है, दिमाग में अपने छापना है, ठीक है ना। बहुत ज़्यादा आपको स्ट्रेस नहीं लेना है, ये नहीं कि बहुत ज़्यादा आपको परेशान हो जाना है, अरे नहीं हम तो कुछ पढ़े ही नहीं, हम क्या लिखेंगे, तो ऐसा कुछ भी नहीं। आराम से आप लोग क्या करिएगा, जाइएगा और वहाँ पे बैठिएगा, फिर वहाँ पे एक एक करके प्रश्न पत्र को सॉल्व करना शुरू करेंगे। जो आपको प्रारंभ के पंद्रह मिनट मिलेंगे वो प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए क्या रहेंगे, निर्धारित रहेंगे। प्रारंभ के जो पंद्रह मिनट मिलेंगे वो क्या मिलेंगे, वो प्रश्न पत्र को पढ़िए। अब प्रश्न पत्र पढ़ने का मतलब ये नहीं है कि आप उसको पढ़ते रहिए, नहीं, आपको समझना है कि सबसे पहले वाले प्रश्न को कौन करना है, यानी सबसे first impression the last impression. बात समझिएगा, पहला ही इंप्रेशन एग्जामिनर के ऊपर बहुत बड़ा प्रभाव डालता है। तो आपको ये समझना है कि हम कौन से पहले प्रश्न को करें ताकि एग्जामिनर को वो चीज़ अच्छा लग जाए, ठीक है ना, और वो मुझे अच्छा नंबर दे दे दे, क्योंकि एग्जामिनर पास इतना टाइम नहीं रहता कि आपके हर एक पेज को चेक करेगा, हर एक पेज को खोल खोल नहीं, बस वो फर्स्ट और लास्ट लाइन देखता है, फिर आपका नंबर देता हुआ चला जाता है फटाफट। तो कोशिश करिएगा बेहतर से बेहतर परफॉर्मेंस करने का। यहाँ पे हम लोग खंड क को शुरू करेंगे और खंड क के जो दो टॉपिक मैं ले रहा हूँ, यहाँ पे दस बहुविकल्पी हैं और आपके दो महत्वपूर्ण पद्यांश है। दो महत्वपूर्ण क्या है आपके, महत्वपूर्ण पद्यांश है। भाई साहब ये जो पद्यांश है ना, आप सॉरी पद्यांश नहीं गद्यांश है, क्या है, गद्यांश है। ये गद्यांश को आप तैयार कर लीजिएगा और जो पेपर में आने वाले गद्यांश है मैं केवल उन्हीं को यहाँ पे सॉल्व कराने जा रहा हूँ। तो फिर ये वीडियो तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ही आपको। और इसका जो Pdf है, इसका जो Pdf है मैं Telegram channel SKM study भेज दूंगा। SKM study Telegram का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। कहाँ पे, in the description box given, जाके वहां से चेकआउट कर लीजिए। चलिए सबसे पहले हम लोग बहुविकल्पी प्रश्न सॉल्व करेंगे। बहुविकल्पी प्रश्न यहाँ पे है, बाणभट्ट, बाणभट्ट की आत्मकथा के लेखक कौन है? भाई साहब बाणभट्ट की आत्मकथा के लेखक कौन है आपको बताना है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि बाणभट्ट की आत्मकथा के लेखक कौन है। तो बाणभट्ट की आत्मकथा के लेखक कौन है? महावीर प्रसाद द्विवेदी, सरदार पूर्ण सिंह, डॉक्टर वासुदेव अग्रवाल, हजारी प्रसाद। तो बाणभट्ट की जो आत्मकथा के प्यारे बच्चों लेखक हैं वो कौन है? तो यहाँ पे आप छाप लीजिए, बाणभट्ट की आत्मकथा के लेखक जो है वो है हजारी प्रसाद द्विवेदी। कौन है? हजारी प्रसाद प्रसाद द्विवेदी, द्विवेदी ये किसके हैं? बाणभट्ट आत्मकथा के लेखक है। और अगर हम लोग, अगर हम लोग हजारी प्रसाद द्विवेदी, हजारी प्रसाद द्विवेदी के अगर हम लोग अन्य उपन्यासों के नाम देखें, क्या है अन्य उपन्यास, मतलब कि इसके अतिरिक्त कौन कौन से उपन्यास है, तो आप याद कर लीजिए। सबसे पहला पुनर्नवा, क्या है? पुनर्नवा, पुनर्नवा ये क्या है? उपन्यास है। दूसरा याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है, अनाम दास का पोथा, क्या हो जाएगा? अनाम दास का, दास का पोथा, अनाम दास का पोथा, यह भी क्या है? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का क्या है? उपन्यास है। तीसरा याद कर लीजिए कौन सा है? चारुचंद्र लेख, क्या है? चारु चंद्र लेख, ये जो इंपॉर्टेंट है, मैं इसको यहाँ पे डिस्कशन करवा दे रहा हूँ, मतलब आपको बता दे रहा हूँ। मैं बोला नहीं यार, जो मैं पढ़ाऊंगा एकदम मक्खन समझाएगा यार, बहुत ज्यादा आपको स्ट्रेस नहीं लेना है, बार बार पढ़ते पढ़ते आपको इतना ज्यादा याद हो जाएगा कि आप जब जाएंगे ना 16 फरवरी के दिन तो भाई साहब छाप देंगे, छाप देंगे सारे प्रश्नों को, चिंता मत करिएगा। हर एक प्रश्न जितना इंपॉर्टेंट है उतनी ही वीडियो इंपॉर्टेंट है, इसलिए यार वीडियो को <clears throat> लाइक करिएगा। माफी चाहेंगे थोड़ी सी गले में खराश से पढ़ाते पढ़ाते, तो इसके लिए माफी चाहेंगे। तो ये जो इंपॉर्टेंट है, सारे सारे वीडियो इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। तो बाणभट्ट की आत्मकथा के लेखक आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, अन्य उपन्यास कौन कौन से? पुनर्नवा, अनामदास का पोथा, चारुचंद्र लेख अन्य उपन्यास है। उसके बाद यहाँ पे शिक्षा का उद्देश्य निबंध के लेखक है। शिक्षा का उद्देश्य निबंध के भाई साहब लेखक क्या है? छाप डालिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन, छाप डालिए। इसका क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? शिक्षा का उद्देश्य निबंध के लेखक कौन है? ख का राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारतेंदु हरिश्चंद्र, संपूर्णानंद, मोहन राकेश या राय कृष्णदास। तो शिक्षा का उद्देश्य के निबंध लेखक कौन है यहाँ पे? इसका ऑप्शन बी हो जाएगा संपूर्णानंद। कौन हो जाएगा? संपूर्णानंद, संपूर्णानंद क्या हो जाएगा आपका? संपूर्णानंद हो जाएगा। शिक्षा उद्देश्य के निबंध के लेखक कौन है? संपूर्णानंद जी हैं, ठीक है ना। और भारतेंदु ने कालचक्र नाम निबंध को लिखा था। भारतेंदु ने किसका नाम लिखा, भारतेंदु ने कौन से निबंध को लिखा था? तो कालचक्र, कालचक्र ये याद कर लीजिए। कालचक्र क्या है? कालचक्र क्या है? तो कालचक्र जो है यह है भारतेंदु हरिश्चंद्र का निबंध संग्रह। क्या है? भारतेंदु हरिश्चंद्र का निबंध। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र का निबंध क्या है? नाम याद कर लीजिए। भारतेंदु हरिश्चंद्र का निबंध जो है वो है कालचक्र। ये किसका? ये भारतेंदु हरिश्चंद्र का निबंध है। शिक्षा का उद्देश्य निबंध के लेखक कौन है भाई साहब? संपूर्णानंद है। संपूर्णानंद कौन है? शिक्षा के उद्देश्य के निबंध के लेखक हैं। क्लियर है ना। उसके बाद यहाँ पे ग वाला क्वेश्चन, ग वाला क्वेश्चन क्या है? कवि वचन सुधा, कवि वचन सुधा पत्रिका के संपादक रहे हैं। कवि वचन जो सुधा है पत्रिका के संपादक रहे हैं। कवि वचन सुधा पत्रिका के संपादक कौन रहे भाई साहब? बहुत ही महत्वपूर्ण है। जब आप 16 फरवरी के दिन जाएंगे, 16 फरवरी के दिन जाएंगे, 14 फरवरी नहीं जाना, 16 फरवरी के दिन जाना है, ठीक है ना, क्योंकि 14 फरवरी को वैलेंटाइन डे है, आप लोग एंजॉय करिएगा, मतलब कि मजे लेंगे, घूमेंगे आप लोग, घूमेंगे कहाँ भाई साहब? पेपर में घूमना है, किताबों को खोल कर घूमना है, ठीक है ना, बाहर नहीं घूमना, क्योंकि बाहर घूमना नहीं चाहिए, ठीक ना। तो आप लोग किताबों में घूमेंगे चौदह तारीख को, ठीक ना। चौदह तारीख जो वैलेंटाइन डे है, ये करंट अफेयर में सवाल पूछा जाता है। सोचिए करंट अफेयर में भी पूछा जाता है। जो गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं, गुरु लोग पढ़ाते हैं कि भाई साहब चलिए बताइए वैलेंटाइन डे कब मनाया जाता है? चौदह फरवरी के दिन मनाया जाता है। सोलह फरवरी को हमारा मनाया जाएगा क्या? बहुत ही अच्छा दिन है बोर्ड बोर्ड का दिन, और हम लोग बोर्ड के दिन एक अच्छा परफॉर्मेंस करके आएंगे अपने एग्जाम में। टेंशन नहीं लेना, दबा के यार शेयर करना है। ये बताइए मेरा पढ़ाने का जो लहजा है कैसा, आप लोग बता दीजिएगा यार, क्योंकि मैं आपसे सीखता हूँ। ये चैनल आपका है, सब बाकी सब मोह माया मैं ज़्यादा ध्यान नहीं देता, आपका चैनल है, आप लोग सपोर्ट करेंगे तो चलेगा। देखिए सीधी सी बात है, ठीक है ना। कवि वचन सुधा पत्रिका के संपादक रहे हैं, कवि वचन सुधा, कवि वचन सुधा पत्रिका के संपादक कौन रहे हैं? यहाँ पे ग का आंसर देना है। यहाँ पे ग का आंसर क्या हो जाएगा? भारतेंदु हरिश्चंद्र। कौन है? भारतेंदु, भारतेंदु हरिश्चंद्र, हरिश्चंद्र जो है ये है कौन है? तो ये है आपके हरिश्चंद्र जो है, ये है कवि वचन सुधा संपादक के लेखक है। और ये पत्रिका कब प्रकाशित हुई थी? तो ये जो पत्रिका है, ये जो पत्रिका है याद कर लीजिए अठारह सौ सड़सठ में प्रकाशित हुई थी। कहां पर हुई थी? काशी में हुई थी। कहां पर हुई थी? काशी में हुई थी। तो कवि वचन सुधा पत्रिका के संपादक कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र है। ये पत्रिका कब संपादित हुई थी सर? अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में। कहां पर? काशी में हुई थी। इतना क्लियर है। उसके बाद यहाँ पे च वाला क्वेश्चन, च वाला क्वेश्चन क्या है? चंद्रगुप्त के नाटक हैं। चंद्रगुप्त के नाटक कौन से? राम कुमार वर्मा, लक्ष्मी नारायण मिश्र, जयशंकर प्रसाद, भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो चंद्रगुप्त नाटक के लेखक कौन है आपको बताना है यहाँ पे। चंद्रगुप्त नाटक के लेखक कौन है? चंद्रगुप्त नाटक के जो लेखक है वो है जयशंकर प्रसाद। कौन सी है? जयशंकर प्रसाद। कौन है इसमें? जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद भाई साहब कौन है? जयशंकर प्रसाद जो है वो चंद्रगुप्त नाटक के लेखक हैं, चंद्रगुप्त नाटक के लेखक हैं। क्लियर है ना, ये याद रखिएगा। उसके बाद यहाँ पे है रानी केतकी की कहानी के लेखक कौन है? भाई साहब रानी केतकी कहानी के लेखक कौन है आपको बताना है। काफी इंपॉर्टेंट वाला प्रश्न है। रानी केतकी की कहानी के लेखक है इंसा अल्लाह खां। लिख लीजिए इंसा अल्लाह खां, इंसा अल्लाह खां कौन है? रानी केतकी कहानी के लेखक है। इनके अन्य जो रचनाएं हैं लिख लीजिए कौन कौन से हैं। उदय भान, कौन सी है? उदय भान, इनकी अन्य रचनाएं हैं। और सॉरी उदय भान चरित, उदय भान चरित, उदय भान चरित और दीवाने फारसी। और क्या है? दीवाने फारसी, दीवाने फारसी। और कौन है? और है मास नमी शिकारनामा। क्या है? मास नमी शिकारनामा, शिकारनामा।
क्लियर है? उसके बाद यहाँ पे दूसरा का क है, दूसरा का देखिए, पहला का पांच प्रश्न रहेंगे, पांच बहुविकल्पी, पांच अंक मिलेंगे, ये पहला वाला। और दूसरे में भी कितने रहेंगे, पांच बहुविकल्पी रहेंगे, पांच अंक मिलेंगे। तो टोटल अगर देखेंगे तो कितना हो जाएगा आपके पास, दस अंक हो जाएगा। टोटल कितना हो जाएगा आपके पास, दस अंक हो जाएगा। यहाँ पे क्या विनय पत्रिका के रचनाकार कौन है? भाई साहब विनय पत्रिका के रचनाकार कौन है आपको बताना है। तुलसीदास, कबीरदास, सूरदास, जायसी। तो विनय पत्रिका के रचनाकार कौन है आपको बताना है। विनय पत्रिका के जो रचनाकार है नोट कर लीजिए, वो है तुलसीदास। कौन है भाई साहब? तुलसीदास। तुलसीदास कौन है? विनय पत्रिका के रचनाकार है। विनय पत्रिका के रचनाकार कौन है? तुलसीदास जी हैं। यह गीति काव्य है। यह क्या है? तो यह गीति काव्य है। यह क्या है? तो यह एक गीति काव्य है। और विनय पत्रिका की रचना किस भाषा में हुई हुई है? तो इसकी जो भाषा है, ये जो भाषा है वो ये ब्रज भाषा में। किसी हुई है? ब्रज भाषा में हुई है। मैं बोलता हूं ना कि जो मैं आपको पढ़ाऊंगा ना बहुत ही चौचक पढ़ाऊंगा भाई साहब। बहुत होंगे टीचर्स, हम उनका सम्मान करते हैं, अच्छे से पढ़ाते हैं, लेकिन हमारा जो पढ़ाने का लहजा रहेगा ना थोड़ा सा मैं आपको यूनिक दूंगा यार, एज अ फ्रेंडली यार, आप हमारे दोस्त हैं, जब दोस्त बना के पढ़ेंगे ना यार तो जो पढ़ने का तरीका होता है ना बदल जाता है यार, ठीक है ना, एकदम लाइक एकदम ब्रदर्स भाई भाई ऐसे पढ़ाएंगे, चिंता मत करिए, एकदम यार मजे से, क्योंकि हम जब मजे लेके पढ़ाते हैं ना तो आपके दिमाग में घुस जाता है। क्लियर है ना? मैं आपका सर हूँ लेकिन एज अ फ्रेंड हम लोग पढ़ेंगे ताकि आपको वो चीज़ें समझ में आए और जो रिलेशन हो एक मस्त बना रहे हैं हम लोगों के बीच, है कि नहीं भाई साहब? दबा के शेयर करिएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद यहाँ पे है कामायनी किस युग की रचना है। अगर आपको कोई डाउट है ना, अगर आपको समझ नहीं यार तो पूछिए यार, दिल खोल के पूछिए, मैं बैठा हूँ ना, कमेंट का रिप्लाई दे दूंगा आपका, चिंता मत करिएगा। जाके देखिए कमेंट का रिप्लाई हर बच्चे का देता हूँ, तो सारे कमेंट मैं पढ़ता हूँ और पूरे कमेंट का रिप्लाई दूंगा। 16 फरवरी के दिन आपको स्ट्रेस नहीं लेना है, बहुत चौचक आपको करके आना है। कामायनी किस युग की रचना है? द्विवेदी युग, छायावाद उत्तर युग, छायावादी युग या भारतेंदु युग काल। तो कामायनी किस युग की रचना है आपको बताना है। यहाँ पे ख का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, छायावादी युग। क्या हो जाएगा? छायावादी युग हो जाएगा, छायावादी युग। कामायनी किस युग की रचना है? छायावादी युग की रचना है। दबा के भाई साहब लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। भाई साहब चैनल को यार सब्सक्राइब नहीं किया यार, प्लीज यार हम्बल रिक्वेस्ट है यार, चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार भाई, बाद में चाहे सब्सक्राइब कर देना, बोर्ड तक आपको सब्सक्राइब करके रखना है। क्लियर है ना? तो ये नोट कर लीजिए, छायावादी किस युग की रचना है? तो छायावादी जो है यह कामायनी जो है, कामायनी, कामायनी किस युग की रचना है? छायावादी युग की रचना है। अब कामायनी के लेखक कौन है नोट कर लीजिए। कामायनी जो है, कामायनी के लेखक कौन है? जयशंकर प्रसाद है। कौन है? जयशंकर प्रसाद है। जयशंकर प्रसाद कौन है? कामायनी के लेखक है। कामायनी किस युग की रचना है? छायावादी युग की रचना है। और कामायनी के लेखक कौन है? जयशंकर प्रसाद जी हैं। कौन है? जयशंकर प्रसाद जी हैं। उसके बाद यहाँ पे है निम्नलिखित में से छायावादोत्तर काल के कवि है। निम्नलिखित में से छायावादोत्तर काल के कवि कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र, मैथिली शरणगुप्त, राम नरेश त्रिपाठी, शिव मंगल सिंह सुमन। तो छायावादोत्तर काल के कवि कौन से? इसमें से ग का राइट आंसर बताना है। छायावता छायावादोत्तर काल के जो कवि है शिव मंगल सिंह सुमन है। कौन है? शिव मंगल सिंह सुमन है। कौन है? शिव मंगल सिंह सुमन जी हैं। क्लियर है ना? ये कौन है? ये है छायावादोत्तर काल के लेखक है। और वहीं पे द्विवेदी युग के लेखक कौन है? तो द्विवेदी युग के जो है मैथिली शरणगुप्त और राम नरेश त्रिपाठी। मैथिली शरणगुप्त और राम नरेश त्रिपाठी ये है द्विवेदी युग के। लिख लीजिए द्विवेदी युग के कौन कौन से हैं? तो जो द्विवेदी युग के हैं वो है मैथिली शरणगुप्त, सॉरी हाँ मैथिली शरणगुप्त। यहाँ पे जस्ट सेकेंड जस्ट सेकेंड यहाँ पे मैथिली शरणगुप्त और राम नरेश त्रिपाठी ये किसके हैं? द्विवेदी युग के हैं। और भारतेंदु हरिश्चंद्र, भारतेंदु हरिश्चंद्र कौन है? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र भारतेंदु युग के हैं। किसके हैं? भारतेंदु युग के हैं। ये नोट कर लीजिए ये पॉइंट में, क्योंकि ये आपके क्वेश्चन पूछ लेता है बोर्ड में, बोल देगा कि भारतेंदु युग के लेखक कौन है? तो भारतेंदु युग के भारतेंदु हरिश्चंद्र है, मैथिली शरणगुप्त, राम नरेश त्रिपाठी द्विवेदी युग के, <clears throat> शिव मंगल सिंह सुमन किसके भाई साहब? छायावाद उत्तर काल के। किसके हैं? छायावाद उत्तर काल के। उसके बाद यहाँ पे घ वाला है, हिंदी साहित्य में किस काल को श्रृंगार काल कहा जाता है? हिंदी साहित्य में किस काल को भाई साहब श्रृंगार काल कहा जाता है यहाँ पे? तो हिंदी साहित्य को किस काल को श्रृंगार काल कहा जाता है? तो रीति काल, जो रीति काल है, कौन सी रीति काल को हम लोग श्रृंगार काल कहते हैं। क्या कहते हैं? रीति काल को श्रृंगार काल कहते हैं। और रीति काल को श्रृंगार काल किसने की कहा था? रीति काल को श्रृंगार काल किसने कहा था? तो आचार्य आचार्य विश्वनाथ मिश्र, विश्वनाथ मिश्र भाई साहब आचार्य विश्वनाथ मिश्र जो थे वो बोले कि जो ये श्रृंगार काल है, रीति काल है, इसको श्रृंगार काल कहते हैं। ऐसा किसने बोला था? विश्वनाथ मिश्र ने बोला था। आचार्य विश्वनाथ मिश्र ने क्या बताया था कि रीति काल ही श्रृंगार काल के नाम से जाना जाएगा, यानी कि रीति काल को श्रृंगार काल किसने कहा था? आचार्य विश्वनाथ मिश्र ने कहा था। मोहन राकेश रचनाकार है। देखिए अब देखिए यही क्वेश्चन बना है ऊपर। देखिए अगर हम यहाँ देखिए मोहन काल रा, मोहन रा, मोहन राकेश के बारे में पूछा गया है और यहाँ पर भी देखिए छायावाद उत्तर कौन से यहाँ पे मैथिली शरणगुप्त, राम नरेश त्रिपाठी, ये द्विवेदी युग के हैं, शिवमंगल सुमन छायावादी युग के, भारतेंदु युग के कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र है। लेकिन यहाँ पर भी पूछा गया है कि मोहन राकेश रचनाकार है। मोहन राकेश रचनाकार किस युग के हैं? भारतेंदु युग के, द्विवेदी युग के, शुक्ल युग के या फिर शुक्लोत्तर युग के? तो भाई साहब मोहन जो राकेश है ना, मोहन राकेश है ना, ये शुक्लोत्तर युग के हैं। किसके हैं?
शुक्लोत्तर युग के हैं, शुक्लोत्तर युग के हैं। कौन है? मोहन राकेश है। किसके हैं? शुक्लोत्तर युग के हैं। क्लियर है। अब मोहन राकेश की भाई साहब रचनाएं याद कर लीजिए, इनकी रचनाएं कौन कौन सी हैं आपके बोर्ड में पूछ लिया जाएगा तो छाप कराना है। मोहन राकेश ढाई दिन का झोपड़ा, नहीं ये नहीं है, आषाढ़ का एक दिन, कौन सा है? आषाढ़ का एक दिन, आषाढ़ का एक दिन। और कौन सा है? लहरों के राजहंस, लहरों के राजहंस, लहरों के राजहंस। और आधे अधूरे, और आधे अधूरे इत्यादि जितने भी हैं ये सभी सभी किसके हैं? मोहन राकेश के हैं। तो मोहन राकेश की अन्य रचनाएं क्या है? आषाढ़ का एक दिन, लहरों के राजहंस, आधे अधूरे। ये किसकी रचना है? मोहन राकेश के। मोहन राकेश किस युग के हैं भाई साहब? छाप कराएगा, शुक्लोत्तर युग के हैं। किस युग के हैं मोहन राकेश? शुक्लोत्तर युग के हैं। क्लियर है ना। अब ये तो आपको बहुविकल्पी हो जाएगा, हो गया। अब आएगा गद्यांश, कितने नंबर का आएगा? पांच प्रश्न रहेंगे, दो अंक एक प्रश्न का मिलेगा, टोटल दस नंबर का आपका क्या रहने वाला है? आपका गद्यांश रहने वाला है। भाई साहब इसमें मैंने दो गद्यांश दिया है, दो गद्यांश दिया है, ये गद्यांश आप रट लीजिए और देखिएगा आप छाप कर पेपर में आएंगे, छाप कर पेपर में दस नंबर आएंगे, ठीक है ना। सबसे पहले गद्यांश देख लीजिए क्या है। धरती माता की कोख में जो अमूल्य निधियां भरी हैं, जिनके कारण वह वसुंधरा कहलाती है, उससे कौन परिचित न होना चाहेगा। लाखों करोड़ों वर्षों से अनेक प्रकार की धातुओं को पृथ्वी के गर्भ में पोषण मिला है। दिन रात बहने वाली नदियों ने पहाड़ों को पीस पीस कर अगणित प्रकार की मिट्टियों से पृथ्वी की देह को सजाया है। हमारे भावी आर्थिक अभ्युदय के लिए इन सब की जांच पड़ताल करना अत्यंत आवश्यक है और पृथ्वी की गोद में जन्म लेने वाले जड़ पत्थर कुशल शिल्पियों से संवारे जाने पर अत्यंत सौंदर्य के प्रतीक जाने जाते हैं। नाना भांति के अनगढ़ नग विंध की नदियों के प्रवाह में सूर्य की धूप से चिलकते रहते हैं और उनको जब चतुर कारीगर पहलदार कटाव पर लाते हैं तब उनके प्रत्येक घाट से नई शोभा और सुंदरता फूट पड़ती है और वे अनमोल हो जाते हैं। अब यहाँ पे क्या ये गद्यांश है भाई साहब, दस नंबर का गद्यांश है। ट्रिक अप्रोच बताऊंगा विदाउट पेन एंड पेपर। भाई साहब विदाउट पेन एंड पेपर करके आएंगे, मैं बता रहा हूं ना, विदाउट पेन एंड पेपर करके आएंगे। एक बार आप लोग जोश में बताइए कि हाँ हमें भी पास होना है, हमें भी 95 स्कोर करना है हिंदी में। यार कोई दम ही नहीं हिंदी में, पढ़ लो यार, काम खत्म। आप बस दिमाग को अस्थायी करके जो यहाँ पे मैं बताने जा रहा हूँ उस पर ध्यान दीजिएगा और आपको कुछ भी करने की एक्स्ट्रा जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपको ढूंढने का तरीका भी बता दूंगा कि आपको पाठ का शीर्षक किस प्रकार से ढूंढना है और लेखक को किस प्रकार से याद करना है। पहली बात तो जितने भी आपके हैं, जितने भी आप गद्यांश में जो भी पाठ है, जैसे अशोक का फूल है, भाषा और आधुनिकता है, राष्ट्र का स्वरूप है, ये सारा का सारा आप क्या करेंगे भाई साहब, इसको आप रट लीजिए, इसके लेखक रट लीजिए, ठीक है ना। लेखक याद रहेंगे तो आप पाठ का शीर्षक, आप पाठ का नाम बता देंगे ऐसे ही, उसकी चिंता मत करिएगा। अब देखिए इसमें ऐसा कुछ ट्रिक्स ढूंढिए जिससे आपको पता हो चले कि हाँ सच में ये इसी पाठ से लिया गया है। अब हम नीचे क्वेश्चन भी देख लेंगे, क्वेश्चन का आंसर यहाँ देखिए, क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे दिया गया है। तो देखिए यहाँ पे अमूल्य निधिया है, पृथ्वी को वसुंधरा, पृथ्वी को देह, हाँ, और फिर यहाँ पे देखेंगे तो ढेर सारे हैं। अब देखिए जो राष्ट्र का स्वरूप है उसमें क्या बताया गया, हमारे भारत के बारे में बताया गया है, भारत में क्या क्या है, ठीक है ना, हमारे राष्ट्र में क्या क्या है, पूरे राष्ट्र का स्वरूप के बारे में वर्णन किया गया है। जब राष्ट्र के स्वरूप के बारे में वर्णन किया गया तो इसमें पेड़, पहाड़, पत्थर, बहुत सारी पृथ्वी भी आई, तो ये किसमें है, ये राष्ट्र का स्वरूप है। तो जाहिर सी बात है आप सीधा बता देंगे कि ये राष्ट्र का स्वरूप है। क्या है, राष्ट्र का स्वरूप है। पाठ का शीर्षक क्या है, राष्ट्र का स्वरूप है। अब राष्ट्र के राष्ट्र के स्वरूप के रचनाकार कौन है, तो राष्ट्र के स्वरूप के जो रचनाकार है वो है डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल। कौन है, डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल। ये राष्ट्र के स्वरूप से है और इसके रचयिता कौन है, डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल जी हैं। क्लियर है ना। अब यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे। देखिए पहले तो यहाँ पे मैं क्वेश्चन का लिखवाया हुई हूँ आंसर, लेकिन साथ ही साथ आपको मैं आंसर ढूंढना बता दूंगा कि आपको एग्जाम एग्जाम में जाके किस प्रकार से आंसर ढूंढना है, क्योंकि ये सबसे बड़ा टास्क टास्क होता है उसको करना, और मैं करने का तरीका बता दे रहा हूँ, आपको परेशान नहीं होना है। करने का तरीका मैं बता दे रहा हूँ, आप बस जाकर ढूंढ के करिएगा। सबसे पहला यहाँ पे अमूल्य निधियां कहाँ से भरी हैं। अगर मान लो यहाँ पे आपको नहीं याद है तो ऊपर देखिएगा, अमूल्य निधियां भरी हैं, अमूल्य निधियां भरी हैं, कहां से भरी हैं, धरती माता की कोख में जो अमूल्य निधियां भरी हैं। भाई साहब अमूल्य निधियां कहां भरी हैं, तो धरती माता की कोख में अमूल्य निधियां भरी हैं। पहले का यही आंसर हो जाएगा। अब देखिए बना के लिखा गया है, लेखक के अनुसार हमारी धरती के गर्भ में अमूल्य निधियां भरी हैं। गर्भ यानी कि कोख, कोख मतलब गर्भ बोला जाता है, ठीक है ना। तो इसका आंसर कितने आराम से आप आसानी से दे लिए। उसके बाद नीचे चले जाएंगे, यहाँ पे पृथ्वी को वसुंधरा क्यों कहते हैं, पृथ्वी को वसुंधरा क्यों कहते हैं। अब वसुंधरा कहाँ पे, यहाँ पे देखिए पृथ्वी को वसुंधरा क्यों कहते हैं, धरती माता की कोख में जो अमूल्य निधियां भरी है उसके कारण वह वसुंधरा कहलाती है। देखिए दूसरे का भी आंसर आपको यहीं पे मिल गया, तो आपको कहीं ढूंढने की जरूरत पड़ी क्या, ढूंढने की जरूरत पड़ी क्या, मैं आपसे पूछ रहा हूं। तो काहे के लिए आप चिंता कर रहे हैं, दस नंबर आपका ऐसे पक जाएगा, जरूरत नहीं आपको बहुत ज्यादा परेशान होने की। तो इसको बना के लिख दीजिएगा, क्या लिख देंगे, पृथ्वी को वसुंधरा इसलिए कहा जाता है क्योंकि पृथ्वी अनेक प्रकार के मूल्यवान रत्नों को अपने अंदर धारण की हुई है। क्लियर है। उसके बाद पृथ्वी की देह को किसने सजाया है, तो ऊपर देख लीजिए, झांक लीजिए ऊपर। अब देह कहाँ पे आ रहा है, देह कहाँ पे आ रहा है, सजाने वाला चीज कहाँ पर आ रहा है।
तो यहाँ पे देखिए, पृथ्वी की देह है, यहाँ पर आ रंग नहीं, जहाँ पे मेरा पेन है, मेरे पर, मेरे ऊपर शकल मेरी मत देखिए वहां पे देखिए मेरी शकल में कुछ नहीं रखा है, ठीक ना। यहाँ पे देखिए लाडलो, दिन रात बहने वाली नदियों नो नदियों ने पहाड़ों को पीस पीस कर अगणित प्रकार की मिट्टियों से पृथ्वी की देह को सजाया। यहाँ पे पीस पीस कर रहेगा, पीस पीस कर, ठीक है ना। दिन रात बहने वाली नदियों ने पहाड़ों को पीस पीस कर अगणित प्रकार की मिट्टियों से पृथ्वी की देह को सजाया है। ये तीसरे वाले का क्या हो जाएगा भाई साहब, आंसर हो जाएगा। तो अभी इसी को बना के लिख दीजिए, क्या लिख देंगे, पृथ्वी की देह को पहाड़ों से बहने वाली नदियों और साथ ही नदियों के साथ बहा कर लाने वाली उपजाई मिट्टी और धरती पर उगने वाले सुंदर वृक्ष, ये सभी वस्तुएं धरती को सजाया समारा है। क्लियर है। उसके बाद रेखांकित अंश की व्याख्या करना है। रेखांकित अंश कहां से कहां तक है, उनको जब चतुर कारीगर पहलदार कटाव पर लाते हैं तब उनके प्रत्येक घाट से नई शोभा और सुंदरता फूट पड़ती है और वे क्या हो जाते हैं, अनमोल हो जाते हैं। और वे क्या हो जाते हैं भाई साहब, अनमोल हो जाते हैं। अब देखिएगा, इसको आप लोग बढ़ा चढ़ा के लिखेंगे क्योंकि ये दो नंबर का है, तो दो नंबर का अगर आप इसको भी छाप देंगे तब भी एग्जामिनर एक नंबर देगा, इसको बढ़ा चढ़ा के लिख देंगे तो आपको दो नंबर मिल जाएगा। अगर गद्यांश दस नंबर है तो इसमें से आठ नंबर मिनिमम फिक्स होता है, नहीं तो नौ नंबर आपका हंड्रेड परसेंट श्योर है आपको मिल जाता है। क्लियर है ना, नौ नंबर आराम से आपको मिल जाता है, तो इसकी चिंता मत करिएगा, यहाँ से आप ला लेंगे नंबर। चलिए मैं इसको अच्छे से इसको डिस्क्राइब किया हूँ। देखिए क्या है यहाँ पे, लेखक के अनुसार जब इन पत्थरों को कुशल कारीगर काट कर उसमें विभिन्न प्रकार के उभार देकर किसी कृति की रचना करते हैं तो उसका प्रत्येक कटाव नए संदर्भ की परिभाषा करता है और इस सौंदर्य के कारण वह अनगढ़ बहुमूल्य पत्थर बहुमूल्य बन जाता है। क्लियर है। पाठ का शीर्षक और लेखक नाम मैंने पहले बता दिया। प्रस्तुत पद्यांश डॉक्टर वासुदेव अग्रवाल द्वारा लिखित राष्ट्र के स्वरूप निबंध से क्या उद्धृत है, लिया गया है। पाठ का शीर्षक क्या है, राष्ट्र का स्वरूप, और लेखक वासुदेव अग्रवाल। अब ये भाई साहब हैं तो ये तो आप कर लीजिएगा, ये कर लीजिएगा। और यहाँ से देखिए मैं ट्रिक बता ही दिया हूँ अप्रोच, तो इसको आप कर लेंगे। एक कुछ चीजें मैं आपको दूंगा टास्क रूप में करने के लिए, आप ढूंढ के करिएगा, इसका स्क्रीनशॉट कर लीजिए, इसको ढूंढ के करिएगा, ठीक है ना। इसको आपको ढूंढ के करना है, अपने से करिएगा। बाकी इसका मैं नीचे आंसर दे दे रहा हूँ। देखिए जैसे यहाँ क्वेश्चन पूछा गया है, इसको पहले आप ढूंढिएगा, इसको आप जो आपका क्वेश्चन बैंक होगा वहां से आप कर लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप खुद खुद करेंगे तो ज्यादा रहे, प्रैक्टिस के लिए मैं दे रहा हूँ। मैं खास तौर से युवा छात्रों से ही क्यों मिलता हूँ। अब भाई साहब युवा छात्र मतलब समझ लीजिए कि एपीजे अब्दुल कलाम थे, वो युवाओं से बहुत मिलते थे, तो एपीजे अब्दुल कलाम का ही है ये। नीचे देखिए, नीचे देखिए तो नीचे देखिए यहाँ पे नीचे क्या है, पाठ का शीर्षक क्या है, एपीजे अब्दुल कलाम जी है। और पाठ का नाम क्या है, हम और हमारा आदर्श है। पाठ का नाम क्या है, हम और हमारा आदर्श है। तो इसको आप अपने से करिएगा। लेखक युवा छात्रों से ही क्यों मिलता है? आप किन चीजों के पाने का हक रखते हो? उपयुक्त पंक्तियों से क्या प्रेरणा मिलती है? रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। और नीचे यहाँ पे पाठ का शीर्षक और लेखक का नाम, तो इसको आप खुद करिएगा। चलिए मैं यहाँ पे पद्यांश करवाने जा रहा हूँ। भाई साहब ये पद्यांश आपका दस नंबर के बोर्ड में पूछा जाएगा। कितने नंबर का पूछा जाएगा आपके बोर्ड में? तो ये बोर्ड में आपके दस नंबर का पूछा जाएगा। कितने नंबर का पूछा जाएगा? तो दस नंबर का पूछा जाएगा, दस अंक का। भाई साहब छापने वाला प्रश्न है, छाप डालिए। जो छापने वाले क्वेश्चन होते हैं उसको आपको छाप डालना है, ठीक है ना, छोड़ना नहीं है। यहाँ पे है नीले फूले कलम दल सी गात की श्यामलता, पीला प्यारा वसन कटी में फबीला, यहाँ से लेके यहाँ तक है। अब यहाँ पे आपको बताना है, सबसे पहला क्वेश्चन है, राधा पवन से कृष्ण को पहचानने के लिए क्या उपाय बताती है? यानी कि जो राधा है वो पवन से दूध बना के भेजती है ना पवन को, क्या उपाय बताती है? तो इसमें इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर लिख लीजिए। राधा पवन से कहती है, पवन कृष्ण सांवले रंग के हैं और वे अपनी कमल पर पीला वस्त्र धारण किए हुए हैं और उनके माथों पर लटकती बालों की एक लट उनके मुख की शोभा में वृद्धि करती है। ये सभी गुण आ, आपको कृष्ण की ओर आकर्षित करेगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे नीले फूले कमल दल सिगात की श्यामलता, प्यारा पीला वसन कटी में पहनते हैं फबीला। यानी कि आप कह सकते हैं कि उनके जो है वो कमर पीले पर वस्त्र पहनते हैं, यानी कि अपने कमर पर पीला वस्त्र ग्रहण करते हैं, माथे पर जो बालों की लटा लटकती रहती है। उसके बाद यहाँ पे है अलग और सकल शब्द का अर्थ होता है, ये अलग शब्द का अर्थ होता है निराकार और सकल का होता है कुल या फिर समस्त होता है। क्लियर है। उसके बाद यहाँ पे कलम सी, सॉरी कलम करसी में कौन सा अलंकार है? कलम, कलम करसी में उपमा अलंकार है। रेखांकित अंश की आपको भावार्थ लिखना है, यानी कि व्याख्या करना है। दो कंधों में वृषभ वर से हैं बड़े ही सजीले, लंबी बाहें कलम कर शक्ति की है पेटिका है, कर शक्ति की पेटिका है। तो इसका क्या हो जाएगा, यहाँ पे लिखेंगे, राधिका कहती है हे पवन कृष्ण के दोनों कंधे श्रेष्ठ साण के कंधे के समान विशाल। जो एक होता है ना, जो गाय की होती है, गाय में मेल कैंडिडेट होता है, उसके समान विशाल बलिष्ठ है और उनकी दोनों भुजाएं हाथी के सूंड के समान शक्ति की पिठारी सी है। पाठ का शीर्षक और कभी नाम बताना है। पाठ का शीर्षक क्या है? पवन दूत क्या है और इसके लेखक कौन है? हरियोध है, मतलब कि अयोध्या सिंह उपाध्याय यानी कि हरियोध जी हैं। तो यहाँ पे मैं पूरा का पूरा कह सकते हैं क्लास ट्वेल्थ हिंदी का पेपर बना के लेके आया हूँ विद सोल्यूशन। बाकी नेक्स्ट इसके टॉपिक हम नेक्स्ट वीडियो में बना देंगे, क्योंकि आप लोग बोर हो जाते हैं तो दो इसको पार्ट में करेंगे तो ज़्यादा बेहतर तरीके से आप समझ पाएंगे, कर पाएंगे। नेक्स्ट वीडियो के लिए तैयार रहिएगा। अब मैं आपको हो सकेगा कि तो आज तीन बजे तक मिल जाएगा, नहीं तो सिक्स पी एम पर आप तैयार रहेगा। सिक्स पी एम पर आज शाम को क्लास हिंदी की मिल जाएगी, चिंता मत करिएगा, ठीक है ना। और यार वीडियो को लाइक करिएगा, इसका Pdf जाके Telegram channel SKM study से डाउनलोड कर लीजिए और SKM study Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।